दोस्तों अभी हम खड़े हैं सूपर कोरिडोर पर और यहां पर आप देख सकते हो मेरे पीछे आपको देखने के लिए मिल रहा है चाटा कंसल्टेंसी सर्विसेस का ओफिस जिहां TCS का ओफिस होने वाला है यह और यही पर आपको एक मेट्रो इस्टेशन भी देखने के पूरी पर आपको होने वाली है तो अम हम चलते हैं आपको प्रोजेट की लोकेशन पर लेके और यह लकिमें आ जो मेरे रासता जाता है यहाँ से हम इसी रास्ते से होते हुए हमारे प्रोजेटकवाल की लोकेशन पर अ झाल झाल जय श्री राम नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है संतोष और स्वागत करता हूँ आपका हमारे प्रॉपर्टी चैनल पर जहां पर हम लाते हैं हर बार आपके लिए एक नई तरह की प्रॉपर्टी तो दोस्तों इसी के साथ आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्लॉट्स और रोहाउस से इसकी एक वाइड रेंज दिया दोस्तों प्रोजेक्ट बहुत शांदार होने वाला है इस प्रोजेक्ट के हम लोकेशन की बात करेंगे लेंड मार्स की बात करेंगे प्रैजिंग के बारे में बात करेंगे तो आप वीडियो में तक बने रहे हैं और इस वीडियो को देखते रहे हैं सारे प्रोजेक्ट की डिटल हम इसमें आपको बताने वाले हैं जिया दोस्तों अब हम इस प्रोजेक्ट की लोकेशन की बात कर लेते हैं तो मैं आपको बता दू यह प्रोजेक्ट होने वाला है लि करते हैं दिखाने के आपको जो आपको यह लाइन दिख रहे हैं यह सूपर कोरिडोर के साथ में लगी होई लाइन है जो कि मेट्रो की लाइन होने वाली है यहीं से आपको मेट्रो की लाइन जाने वाली है और जो येलो कलर का आप जो एक स्ट्रक्चर यहां से मुझे दिख यहां का Metro आपको railway station एक दिखने वाला है जिहां दोस्तों यहां पर Metro का एक station आने वाला है और TCS चोरहा जिए तीसी चोरहा ही आप उसको बोल सकते वो TCS चोराएगा Metro का railway station होने वाला है तो यह जो project की location है Super Corridor Limboda Giri के nearest होने वाली है TCS Infosys Yes Technology जैसे बड़े बड़े लेंडमार के पास में ही आपकी इस project की location को हम बोल सकते हैं जी यहां दोस्तों दोस्तों अब हम इस township की facility की बात कर लेते हैं तो मैं आपको बता दूँ यह जो project पार नहीं दिखेंगे आपको underground electricity के facility यहां पर देखने के लिए मिलेगे इसे के साथ आपको यहां पर पार्किंग ब्लॉक्स यहां पर आपको देखने के लिए मिलेगे जी हां दोस्तों आपके घर के सामने यहां पर पार्किंग ब्लॉक्स लगे रहेंगे जिससे आप यहा आपको यहाँ पर drainage system भी underground देखने के लिए मिलने वाला है, जिया दोस्तों, project बहुत अच्छा होने वाला है, इसे के साथ अब हम आपको बता दे कि यहाँ पर आपको garden facility भी मिलने वाली है, यहाँ पर हरे भरे 5 garden डेवलप किये जा रहे हैं, देख सकते हो, आप अलग-अलग locations यहाँ पर आपको garden डेवलप होकर देखने के लिए मिलने वाले है, project 40 भीगा के प्रॉक्स लेंड पर यह available होने वाला है, बहुत बड़ा project होने वाला है, जहाँ पर आपको plots की और row houses की वाइड रेंज देखने के लिए मिलने वाली है, जिया दोस्तों, चलिए आईए, अब हम इसकी project के ओवर आपको detail बताते हैं, तो दोस्तों, अभी हम middle of the township में खड़े हैं और यहाँ पर देख सकते हो, यह यहाँ पर एक बहुत अच्छा setup तयार किया हुआ है, जहाँ पर आपको fountain यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे, जहाँ दोस्तों, रात में जब यह fountain चा जा रहे हैं, और आप देख सकते हो, यहाँ पर एक जो प्लान किया हुआ, इस गजीबो के नीचे अभी में बेठा हूँ, बहुत अच्छा feel आ रहा है मुझे इस township में, और देख सकते हो, आप यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया था, कि गार्डन कितने अच्छे होने वाला है, जहाँ पर आपको greenery देखने के लिए मिलेगी, और यहीं पर आपको देख सकते हो, आप कितना बड़ा एक basketball court यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप अपनी friends, family, बच्चों के साथ basketball, game को enjoy कर सकते हैं, आपको कही ब दोस्तों, आप मेरे पीछे वहाँ पर देख रहे हो, काम बहुत तेजी से चल रहा है, वहाँ पर swimming pool का काम चल रहा है, और इसी एरिया में आपको clubhouse भी मिलने वाला है, जी हाँ दोस्तों, clubhouse में आपको सारी facilities आपको मिलने वाली है, वहाँ पर आपको yoga facilities देखने के लिए मि आते हैं, इसमें cricket court भी बन रहा है, वो सामने आप मेरे पीछे देख रहे हैं, वहाँ पर जो structure है, वो cricket का club बन रहा है, cricket court बन रहा है, जी हाँ, जहाँ पर आपके बच्चे आसानी से cricket खेल सकते हैं, उनको कहीं बाहर जाने की ज़रुवत नहीं रहीगी, जी हाँ दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था, इस टाउंशिप में आपको plots और row houses की रेंज देखने के लिए मिलेगी, तो अब मैं आपको बता देता हूँ, यह जो आप मेरे पीछे row houses देख रहे हैं, यह बन कर तैयार हो रहे है, बहुत तेजी से यहाँ पर काम चल रहे है, इसकी अगर आपके house में देखने के लिए मिलने वाला है ज्या दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर plots की, तो plots की जो रेंज यहाँ आपको यहाँपर देखने के लिए मिलेगी, वो मिलने वाली है, 785 square feet से लेकर, 1500 square feet तक के plot की रेंज यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलने वाली है तो दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं जो रोहाउस यहाँ पर तैयार हो रहे हैं उसका एक सिंपल रोहाउस एक प्रॉक्सिमेटली तैयार हो चुका है इस्ट्रक्चर यहाँ पर तैयार हो चुका है हम आपको दिखा देते हैं कैसे आपका यह रोहाउस री यहीं से आपकी connectivity हो जाती है kitchen की, देख सकते हो आप kitchen connectivity और यहीं से आपको देखने के लिए मिलता है आपका wash area, यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं तो आपको देखने के लिए मिलता है आपका first bedroom, जी हाँ दोस्तों, यहीं से आपको इसके साथ आप देखने के लिए मिलने वाला है अटेच लेड़ बाद, जी हाँ, अब हम यहाँ से चलते हैं, आगे इसके फर्स फ्लोर पे, देख सकते हूँ, अब एक शांदर सा आपको यहाँ पर एक कफन ग्लास के साथ यहाँ पर एक रेलिंग देखने के लिए मिलती है, और यहीं से हम चलते हुआ आते हैं हमारे फर्स देख सकते हैं, यहाँ पर आपको फर्स टोर पर टू बीएज़की की प्लानिंग मिलने वाली है, पहले हम देखते हैं आपका यह सेकंड बेड्रूम होने वाला है, देख सकते हैं, अच्छा इस्पेशियस बेड्रूम है, इसी के साथ आपको यहाँ पर एक अटेच लेट बा आपको लेकर चलते हैं, आपको प्लानिंग, अब हम आपको लेकर चलते हैं इसके टेरीस पर सो दोस्तों अब हम आ गये है Inह Nelson पर देख सकते हैं डेखर और यहां जय मिल रहा है आपको इहां से देखने के लिए मिल रहा है क्रिकेट यहां पर्पर सामने से आपको मेटर की लाई जा रही है सूपर कॉरिडोर यहीं से आपको देखने के यह बिल रही है यह हो जाती है दोस्तों हमारे रोहाउस की प्लानिंग जो की बना हुआ है बीस चालीस पर यानि की 800 स्वेरिफिट पर थ्री बीच के डूबलेक्स जी हां दोस्तों अब सारी डिटेल हमने आपको इस टाउंशिप की बता दी है अब हम आपको बता देते हैं य रोहाउस है जो 20-40 की प्लानिंग पर तैयार हो रहे है थ्री बीच के रोहाउस इसकी जो प्राइजिंग होने वाली है वो 65 लेक एंड 71 लेक रुपीज होने वाली है और प्लॉटिंग के अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों तो यहां पर प्लॉट्स आपको अविलेबल होन हैं तो आप आईए इस शांदार सी टाउंशिप में investment करके अपने investment को एक बहतर return दीजिए जिए जा दोस्तों Thank you very much दोस्तों I hope कि इस शांदार सी well developing township और best connectivity वाली township की मैंने सारी detail इस वीडियो में अच्छे सा cover करी है आपको सारी information दी है दोस्तों अगर फिर भी आपकी कुछ query होती है इस township से related तो description में दियो हुए number से आप हमसे contact करके इस township की सारी detail ले सकते हैं जिया दोस्तों thank you for watching this video अपना ध्यान रखिए अपने स्वास का ध्यान रखिए पेड़ लगाईए पानी बचाईए मिलते हमारे नेक्स वीडियो में जै हिन जै भारत